नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Sanju Informer में। क्रिकेट के खेल में हमेशा ही बल्लेबाजों का पूरा जोर रहता है। क्रिकेट इतिहास में एक से बढ़कर एक धुरंधर बल्लेबाज शुमार हुए, जिन्होंने रनों और शतकों की जड़ी लगा दी। कई बल्लेबाज ऐसे भी होते हैं जिनके नाम कुछ शर्मनाक रिकॉर्ड भी शामिल हैं। टीम इंडिया के तीन बल्लेबाज तो ऐसे भी हैं जो वनडे में कभी आउट नहीं हुए। इस लिस्ट में कई चौंका देने वाले नाम हैं। हम आपको इस वीडियो के माध्यम से उन्हीं खिलाड़ियों के बारे में बताने जा रहे हैं, तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखें। फेज फजल। फेज फजल ने घरेलू क्रिकेट में अपने प्रदर्शन से सभी का ध्यान अपनी ओर खींचा। यही कारण रहा कि उन्हें टीम इंडिया में भी मौका दिया गया, लेकिन इस खिलाड़ी ने टीम इंडिया के लिए सिर्फ एक ही वनडे मैच खेला। साल 2016 में खेली गई इस वनडे मैच में जिम्बाब्वे के खिलाफ फेज फजल ने नाबाद 55 रनों की पारी खेली। इस शानदार अर्धशतक के बाद भी उन्हें टीम इंडिया से बाहर कर दिया गया और वो आज तक टीम में वापसी करने की राह ढूंढ रहे हैं। भरत_रेड्डी। भरत_रेड्डी का नाम शायद आज के युवा न जानते हो, लेकिन इस खिलाड़ी को भी भारत के लिए सिर्फ तीन वनडे मैच खेलना ही नसीब हुआ। भरत_रेड्डी ने 1978 से लेकर उन्नीस सौ इक्यासी तक भारत के लिए तीन वनडे मैच खेले, जिनमें उन्हें दो बार बैटिंग करने का मौका मिला और वो दोनों बार नाबाद रहे। इसके बाद भरत_रेड्डी को भी टीम इंडिया से बाहर कर दिया गया और उनके करियर का भी दुखदायी अंत हो गया। सौरभ_तिवारी। सौरभ_तिवारी ने जब इंटरनेशनल क्रिकेट में कदम रखा तो उन्हें धोनी का डुप्लीकेट कहा जाता था। सौरभ_तिवारी के लंबे लंबे बाल देखकर लोग उनकी तुलना धोनी से करते थे। सौरभ_तिवारी ने IPL में शानदार प्रदर्शन कर टीम इंडिया में जगह बनाई। सौरभ_तिवारी ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ साल 2010 में वनडे डेब्यू किया। सौरभ_तिवारी ने टीम इंडिया के लिए सिर्फ तीन वनडे मैच खेले, जिनमें वह सिर्फ दो पारियों में ही बल्लेबाजी कर पाई। सौरभ_तिवारी इन दोनों पारियों में NOT OUT रहे, जिसके बाद उन्हें टीम से बाहर का रास्ता दिखा दिया गया। धन्यवाद।
कंटेंट अगर पसंद आए तो चैनल SUBSCRIBE जरूर कर देना और साइड में देखो बेल आइकन भी है, उस पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर देना ताकि हमारी नोटिफिकेशन आपको मिल सके।
तो दोस्तों I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE जरूर करें। दोस्तों फिर मिलते हैं ऐसे ही कुछ यूजफुल वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।